Hello everyone, welcome to the channel Tutor Box. और आज की इस क्लास में मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ Medical Representative को जो डॉक्टर्स के सामने डिटेलिंग करनी होती है या डॉक्टर्स के सामने जो कॉलिंग करनी होती है वो उसमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। मतलब कि जो Medical Representative एमआर है वो डॉक्टर के सामने किस तरह से अपने ब्रांड की डिटेलिंग करेगा, मतलब कि वो अपने ब्रांड को किस तरह से प्रेजेंट करेगा। देखिए यहाँ पर ध्यान दीजिए, जो भी मेडिकल कंपनीज हैं वो अपने Medical Representative को अपने कुछ विजुअल ऐड या टेक्स्ट देती है या ब्रोशर्स देती है जो उसके ब्रांड्स होते हैं। अब सपोज करिए कोई Medical Representative कार्डियक फील्ड में कर रहा है या स्किन में कर रहा है या सीएनएस में वर्क कर रहा है, तो उससे रिलेटेड उसके पास कुछ ब्रांड होंगे। क्लियर? तो उन ब्रांड से रिलेटेड कुछ ना कुछ विजुअल एड्स उस Medical Representative को कंपनी ने दिए होंगे। तो यहाँ पर हम कुछ चीज़ें सीखेंगे कि हमें डॉक्टर के चैम्बर में जाने से पहले किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, या जो फ्रेशर है उनको किन का ध्यान रखना चाहिए और जो एक्सपीरियंस है उनको भी किन किन का ध्यान रखना चाहिए। तो देखिए, जो फ्रेशर हैं सबसे पहले वो इन चीज़ों को देख लें कि जो भी विजुअल एड या टेक्स्ट उनको, टेक्स्ट मटेरियल उनको दिया है वो उसको अच्छे से पढ़ लें। जनरली क्या होता है, कुछ बच्चे कॉन्फिडेंट रहते हैं कि हमें तो सब कुछ आता है, हम तो बोल देंगे डॉक्टर के सामने। बट क्या होता है कि अगर आप घर पे, अपने घर पे कम से कम पाँच से दस बार प्रैक्टिस कर ले, जो भी टेक्स्ट आपको दिया है, जो ब्रांड दिया है, उस ब्रांड में जो भी टेक्स्ट है उसकी उसकी क्या यूएसपी है या उसका क्या मैकेनिज्म एक्शन है, उसमें क्या एडवांटेज है, वो सारे पॉइंट्स आपको कंपनी ने दिए होंगे और कंपेयर करके दिए होंगे कि जो मार्केट में जो कंपिटिटिव ब्रांड जो चल रहा है उनके कंपिटिटिव में आपके ब्रांड में क्या क्या पॉजिटिव पॉइंट्स हैं, वो आप जो है डॉक्टर्स को बताना है। तो ये सारे पॉइंट्स आप जो है अच्छे से लर्न कर लें, अच्छे से पढ़ लें इनको और उनको प्रैक्टिस करके ही डॉक्टर के सामने बोलें। क्योंकि आपको अगर लर्न होगा तो आप क्या होगा, अच्छे से कॉन्फिडेंटली जाएंगे, और अगर आपको लर्न नहीं होगा तो आप कॉन्फिडेंस से डॉक्टर के रूम में एंट्री नहीं कर पाएंगे। तो आपको लर्न है या नहीं है, आप अच्छे से बोल पा रहे हैं या नहीं पा रहे हैं, तो आप क्या करें, अपने घर पे मिरर के सामने बोल के देखें। अगर आप जहाँ जहाँ भी आप अटक रहे होंगे तो उसको दोबारा से प्रैक्टिस करें। तो जब आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे तो आप बहुत अच्छे से बोल पाओगे। तो पहली चीज़ तो ये होगी। दूसरा, आप ये देख लें कि आपका प्रोनाउंसिएशन अच्छा है या नहीं है। मतलब कि प्रोनाउंसिएशन, जो भी टर्मिनोलॉजीज आ रही हैं, साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी आ रही है, उनका प्रोनाउंसिएशन आप अच्छे से कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। ठीक है। तीसरा, आप अपना कम्युनिकेशन को भी देखें कि आपका जो वे ऑफ कम्युनिकेशन है, इंग्लिश जो आप बोल रहे हैं और फ्लो ऑफ इंग्लिश जो है आपका बोलने का, वो कैसा है। क्लियर? तो ये दोनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंस रखती है, कम्युनिकेशन, फ्लो ऑफ इंग्लिश और प्रोनाउंसिएशन, क्योंकि इन तीनों चीज़ों से आपका इम्पैक्ट डॉक्टर पे पड़ेगा। क्लियर? तो इन सब चीज़ों को अच्छे से देख लें। फिर अब एक्सपीरियंस्ड एमआर के लिए मैं कह रहा हूँ कि बहुत सी बार क्या होता है, एक्सपीरियंस एमआर जो है जनरली हर बार जो विजुअल ऐड आता है उसमें कंपनी कुछ अपडेट भी कर देती है, तो वो एक्सपीरियंस एमआर को ऐसा लगता है कि मुझे तो सब याद है, तो वो अपडेटेड चीज़ को नहीं बोलता Doctor के सामने, ठीक है। तो ये उसको एक्सपीरियंस एमआर जो है उसको ये बात ध्यान रखनी है कि जो भी नया टेक्स्ट अपडेट आया है वो अपडेट टेक्स्ट को भी खुद भी अपडेट करे और वो अपडेटेड चीज़ों को बताए Doctor को। तो जो जब भी विजुअल एड में या ब्रोशर में जो भी अपडेट होता है वो सबको आपको, वो सारी बातें आपको डॉक्टर्स को बतानी है। क्लियर। अब रूम में जाने से पहले आप कॉन्फिडेंटली हो जाएं, कॉन्फिडेंट हो जाएं, ताकि क्या हो कि आप अच्छे से Doctor के सामने बोल सके। अगर आप डर के जाएंगे तो आप Doctor के सामने बोल नहीं पाएंगे। क्लियर। तो दूसरा चीज़ ये हो गई। तीसरा देखिए, कभी-कभी क्या होता है कि जो भी आपको ब्रोशर मिला है या विजुअल एड मिला है, ये क्या होता है, नया होता है, तो इसमें आवाज़ भी आती है, तो आप घर पे ही इसको तीन चार बार पलट लें अच्छे से, ताकि Doctor के रूम में जब आप बार बार पेज पलटेंगे तो आवाज़ आएगी और वो आवाज़ क्या होगा, थोड़ा इरिटेट करेगी। क्लियर। तो इससे अच्छा इम्पैक्ट नहीं जाएगा। वो जो नॉइज़ होगी पेज चेंज करने की या पॉलीथीन की जो साउंड आएगी तो वो अच्छा इंप्रेशन नहीं डालेगी। तो ये घर पे ही आप उसको चेंज कर लें अच्छे से, और ताकि वहाँ पर आप अच्छे से ओपन कर सकें। अब जब आप Doctor के रूम में एंट्री कर रहे हैं, अच्छे से आप विश करके Doctor को के रूम में आप एंट्री करें और उसके बाद आप देखें कि आपके बैठने की ऐसी जगह देखें, Doctor के सामने बैठे हैं या Doctor के साइड में, जहाँ पर आप अपना विजुअल जो है आपका जो ब्रोशर आप उस Doctor को अच्छे से दिखा सकें। अगर Doctor आराम से बैठा है, Doctor को कोई जल्दी नहीं है, तो आप जो है जल्दबाजी ना करें और आराम से जो भी आपका टेक्स्ट मटेरियल है, जो भी मैटर आप लेके गए उसको Doctor को इस तरह से दिखाएं कि Doctor अच्छे से सारा ब्रोशर आपका देख सके। तो आपकी पोजीशन ऐसी होनी चाहिए कि आप जो भी अपना विजुअल एड Doctor को दिखा रहे हैं वो अच्छे से Doctor देख रहा है, उसकी विजिबिलिटी अच्छे से होनी चाहिए। तो आप अपनी पोजीशन ऐसी हैंडल कर लें। क्लियर। कभी कभी क्या होता है, आपके साथ में आपके मैनेजर भी जाते हैं, तो आपको क्या लगता है कि सब कुछ काम मैनेजर ही बोलेगा, मैं बोलूं या ना बोलूं। तो इसमें देखिए, जो आप रेगुलर Doctor को बोल रहे हैं तो वो तो आप Doctor को बोले ही सही, जहां भी मैनेजर को फिट लगेगा वो अपना टेक्स्ट अपना खुद हिसाब से अपनी बात रख देगा। आप ऐसा ना करें कि मैनेजर ही सारी बात बोलेगा। इससे क्या होगा कि अगर आप मैनेजर पर छोड़ देंगे तो मैनेजर को लगेगा कि ये लड़का खुद Doctor को कुछ बोलता ही नहीं है। ठीक है, तो आपको ही खुद सारी बात बोलनी है जो भी मटेरियल है, और मैनेजर को जहाँ जो पॉइंट ऐड करना होगा वो अपने आप खुद से कर देगा, क्योंकि वो भी खुद काफ़ी एक्सपीरियंस्ड है। क्लियर। तो ये एक पॉइंट हो गया। फर्दर आपको ये देखना है कि Doctor, जिस Doctor पे आप फोकस कर रहे हैं, आप जनरली आप लोगों को लगता है कि Doctor जल्दी में है। ये कभी-कभी होता है कि अगर Doctor चलते चलते ही बात कर रहा है तो एक अलग इशू है, बट अगर वो कैबिन में बात कर रहा है तो Doctor जल्दी में नहीं है, तो आपको बहुत स्पीड से नहीं बोलना है, आपको एक जो मीडियोकर स्पीड है या ऑप्टिमम स्पीड पे, जिससे कि Doctor समझ जाए। अच्छा सा पॉज दे के आपको बोलना है ताकि क्या हो, Doctor को ऐसा भी ना लगे कि ये रटा रटाया बोल रहा है। क्लियर? तो पॉज देके ताकि Doctor अच्छे से समझ जाए उस जो भी चीज़ आप बता रहे हो। फर्दर जब आप अपने प्रोडक्ट की यूएसपी बताएंगे तो आप Doctor को ये भी कहेंगे कि Doctor साहब आपकी जो पोटेंशियल है, पेशेंट का लोड है, आप काफ़ी अच्छा है और आपका पोटेंशियल काफ़ी अच्छा है, तो आप मेरे ब्रांड को भी प्रेस्क्राइब करें। और अगर आप कहें तो एक कुछ जो बॉक्स है, एक या दो बॉक्स में पास की मेडिसिन शॉप जो है, केमिस्ट की शॉप है, वहाँ रखवा दूँ, या कुछ इस तरह से आप अपने ब्रांड की सेल बढ़ाने के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो आप अच्छे से पोलाइटली रिक्वेस्ट करें ताकि ऐसा भी ना लगे कि Doctor को ऐसा भी ना लगे कि ये बहुत ज़्यादा प्रेशराइज कर रहा है। मतलब आप लाइजनिंग वाला वे आपका रखें ताकि आपकी Doctor से ट्यूनिंग बने, क्योंकि जो Doctor का डीलिंग रूम है, जो आपका Doctor का रूम है जहां आप डील कर रहे हैं, यहाँ जितना अच्छे से आप वर्क करेंगे उसी से आपकी Doctor से लाइजनिंग बनेगी। Medical Representative में यही कि अगर आपकी Doctor से लाइजनिंग अच्छी बन गई तो फिर आपका काम हो गया, आपको सेल अच्छी मिलती रहेगी, आपका प्रोडक्ट अच्छे से चलता रहेगा। इवन अगर आप कंपनी भी चेंज करते हैं और तब आप दूसरी कंपनी के भी जाएंगे तो क्योंकि आपकी लाइजनिंग Doctor से अच्छी हो गई, और ये लाइजनिंग आपकी आपके और Doctor के बीच में जो डीलिंग होती है, मतलब जिस तरह से आप प्रेस्क्राइब करते हो, जिस तरह से आप अपने आप को बताते हो, अपने प्रोडक्ट को बताते हो, और उस तरह से आप जो है अपना लाइजनिंग बनाओगे तो Doctor से लाइजनिंग बन जाएगी, तो आपका प्रोडक्ट Doctor अच्छे से लिखेगा। साथ ही साथ आप ये भी बताएं कि जो आपका ब्रांड है उसके यूएसपी आप बताएं और जो कॉम्पिटिटिव ब्रांड है उसके बारे में भी बताएं, बट उस ब्रांड के बारे में ऐसा ना कहें कि वो ब्रांड तो बेकार है, उससे उससे तो कोई फ़ायदा नहीं है। आप अपने ब्रांड के एडवांटेजेस बताएं, दूसरे ब्रांड पे आपके ब्रांड के क्या बेनिफिट है और पेशेंट कंप्लायंस कितना है, क्योंकि Doctor को पेशेंट का ध्यान रखना है, क्योंकि पेशेंट जब अच्छे से ठीक होंगे और पेशेंट को जो अगर आपके ब्रांड की ड्रग लेने से अच्छा बेनिफिट मिल रहा था, Doctor आपका ब्रांड लिखेगा, तो आपके ब्रांड के जो एडवांटेजेस हैं उनको ज़्यादा एम्फेसाइज करें, ना कि ये कहें कि दूसरे का ब्रांड तो अच्छा नहीं है, उसका ब्रांड बेकार है। तो ऐसा कहने से क्या होगा कि Doctor को ये लगेगा कि ये तो दूसरे ब्रांड का नेगेटिव बातें ही बता रहा है। हमें ऐसा नहीं करना है, आपको जो है वो अपना पॉजिटिविटी बतानी है, यूएसपी जो आपके ब्रांड की उसी को बहुत ज़्यादा फोकस करना है। अगर आप उसने आपने उस पर फोकस किया, प्लस कॉम्पिटिटिव ब्रांड के आपने एमआरपी और अदर चीज़ों के बारे में बताया कि अगर आपकी एमआरपी कम है और और आपकी डील्स भी अच्छी हैं और फ्रीबीज भी आपके मिल रहे हैं, उससे क्या होगा, Doctor आपका ब्रांड लिखेगा। साथ ही अगर आप पेशेंट सेंट्रिक हुए कि आपने बताया कि आपके ब्रांड से पेशेंट की कंप्लायंस ज़्यादा, पेशेंट को ज़्यादा बेनिफिट है, तो इससे क्या होगा, पेशेंट पे लोड कम है, पॉकेट पे लोड कम है, तो Doctor आपका ब्रांड लिखने की कोशिश करेगा। क्लियर? तो इससे आपकी सेल इंक्रीज होगी और आपकी अगर सेल इंक्रीज होगी तो आपका जो है, जो वर्क आपको असाइन है आपके प्रोडक्ट का सेल इंक्रीज करने का, वो आपको मिल जाएगा। और कोशिश करें कि एक Doctor पे दो से तीन ब्रांड ही आप फोकस करें कि एक Doctor जो है आपका दो से तीन ब्रांड लिख दें तो आपका काम बन जाएगा। इस तरह से आप अपने एरिया में जितने भी डॉक्टर्स हैं कैटेगराइज कर लें कि कौन कौन से डॉक्टर्स पे आपको कौन कौन सा ब्रांड फोकस करना है। क्लियर? तो इस तरह से अगर आपने डॉक्टर्स के सामने डिटेलिंग की, Doctor से अच्छी डिटेलिंग की, अपने प्रोडक्ट की, अपने ब्रांड की वैल्यू बताई और कॉन्फिडेंटली बताई और इस तरह से बताई कि आपका और Doctor का रिलेशन अच्छा बना, ठीक है, तो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग जितनी आपकी और आपके Doctor के बीच में बनेगी, आपके प्रोडक्ट की सेल इंक्रीज डेफिनेटली होगी। आपको बहुत ज़्यादा पुश नहीं करना पड़ेगा। जितनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग होगी आपका ब्रांड बहुत अच्छा सेल होगा। तो ये बहुत ही अच्छे पॉइंट्स हैं। जो भी Medical Representative इस मेरे लेक्चर को देख रहे हैं, वो फ्रेशर हो चाहे एक्सपीरियंस हो, अगर वो इन पॉइंट्स को नहीं करते हैं, इनमें उन्हें कुछ पॉइंट मिले हैं तो वो अपने अंदर ऐड करें, अपने डिटेलिंग के अंदर ऐड करें, उनको बेनिफिट ज़रूर मिलेंगे। तो I hope यहाँ पर जो भी मैंने आप लोगों को डिटेलिंग के लिए मैटर दिया है वो आपको पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये मैटर पसंद आया तो इस लेक्चर को जो है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, अपने सर्किल में शेयर करें, अपने जो Medical Representative हैं उनके ग्रुप्स में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। जय भारत, जय हिंद।